Hello friends, welcome to this video. तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एक Job Opening जो कि Staff Engineer की ओपनिंग है और ये मिड लेवल की ओपनिंग है, फ्रेशर के लिए नहीं है। अगर आपको एक्सपीरियंस है तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि कौन सी कंपनी के अंदर है, कौन सी लोकेशन है, क्या क्या इसकी रिक्वायरमेंट है, तो ये सब डिस्कस करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अब देखिए, ये जो ओपनिंग है ये R&D के अंदर है, मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट की ओपनिंग है और Staff Engineer की प्रोफाइल है। कंपनी का नाम है कॉमस्कोप और बेंगलोर के अंदर ये ओपनिंग निकली है, अभी दो दिन पहले ही निकली है, फ्राइडे को। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं यहाँ पे, अगर आपको LTE और 5G की नॉलेज है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी बड़ी कंपनी है, छोटी कंपनी नहीं है, अच्छी कंपनी है और पे स्केल भी काफ़ी अच्छा है। टेन थाउजेंड प्लस एम्प्लॉयज़ तो इन्होंने लिंक्डइन पे दिखा रखे हैं, तो अच्छी खासी बड़ी कंपनी है, छोटी कंपनी नहीं है। अब इनकी कुछ रिक्वायरमेंट्स हैं। अगर आपको LTE, 5G, E node B और जी नोड बी टेस्टिंग का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ये यूई साइड की ओपनिंग नहीं, ओपनिंग नहीं है, network साइड की है। तो जो हमारा टावर होता है, जी नोड भी होता है, उसकी टेस्टिंग की रिक्वायरमेंट है इसके अंदर। तो जो भी हमारा एयर इंटरफेस है फोर जी और 5G का, उसकी वैलिडेशन आपको करनी है। कॉल प्रोसेसिंग हो गई, आर्किटेक्चर हो गए, या उसके अंदर वर्चुअलाइजेशन मैनेजमेंट, इससे रिलेटेड जो भी इनकी जो जी नोड बी के फीचर्स होते हैं उसकी टेस्टिंग की इनकी रिक्वायरमेंट है। तो आपको जो प्रोटोकॉल स्टैक होता है 5G का, अलग अलग लेयर्स होती हैं हमारी MAC, R L C, P D C P, तो उसकी ये आपसे अंडरस्टैंडिंग मांग रहे हैं। अगर आपको अंडरस्टैंडिंग है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये वर्चुअलाइजेशन की अलग से एक्सपर्टीज़ मांग रहे हैं, अगर उसकी आपको एक्सपायर आपको अंडरस्टैंडिंग है तो आपका चांसेस है कि आपको ज़्यादा यहाँ पे प्रेफरेंस मिले। तो इन्होंने कुछ सिमुलेटर्स भी मांगे हैं, जैसे यूई साइड के सिमुलेटर्स होते हैं, ई फाइव हंड्रेड है या एमरीसॉफ्ट करके कंपनी है, उसके कई सारे सिमुलेटर्स हैं। तो वो यूई साइड के सिमुलेटर अगर आपको अंडरस्टैंडिंग है तो आपको अच्छा एडवांटेज है कि आपको टेस्ट केस भी चलाने आते होंगे। अगर आपको यूई सिमुलेटर, कैसे यूई बहुत सारी थाउजेंड्स ऑफ यूईज आपको सिमुलेट करनी है जी नोड बी के ऊपर, तो उसकी भी एक्सपर्टीज़ अगर आपको है तो ये आपको फ़ायदा ही देगा। उसके बाद इन्होंने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और टेस्टिंग लाइफ साइकिल की भी आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, टी सी पी I P और O S I model basics, अगर आपको नेटवर्किंग जो होती है हमारी वायरलेस की, उसकी अंडरस्टैंडिंग भी ये मांग रहे हैं। तो आपको कुछ टूल्स भी जैसे हमारे टेस्टिंग में यूज़ होते हैं, क्यू एक्स डी एम हो गया, क्यू कैट हो गया, तो ये क्वालकॉम के जो चिपसेट होते हैं उसके लॉग लेने के लिए, लॉग को एनालाइज करने के लिए, तो उसकी भी ये टूल की अंडरस्टैंडिंग मांग रहे हैं। तो ऑटोमेशन है तो आजकल हर कोई ऑटोमेशन मांगता ही है। अगर आपको ऑटोमेशन एक्सपीरियंस है तो ज़रूर आपको प्रेफरेंस दी जाएगी, क्योंकि उसके अंदर आप स्क्रिप्ट लिख के बहुत सारी जो स्क्रिप्ट बना सकते हैं और टेस्टिंग आप ओवरनाइट भी कर सकते हैं। उसके अंदर आप रात में लगा के चले गए स्क्रिप्ट और सुबह आपने टेस्टिंग रिजल्ट देख ली, कितने पास हुए टेस्ट केस, कितने फेल हुए, तो ये सारी चीज़ें भी मांग रहे हैं ये।
तो अगर आपकी ये सारी एक्सपर्टीज़ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है और बहुत सारे वीडियोस मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर बना रखे हैं जो LTE और 5G के ऊपर, तो आप हमारे वीडियोस भी देख सकते हैं। So thanks for watching this video, bye.